नमस्कार, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ B M W X one के बारे में। तो बेसिकली इस कार में जो इंजन आता है वो दो टाइप के इंजन आते हैं, एक पेट्रोल इंजन और एक डीजल इंजन। तो आज का जो वीडियो है वो है डीजल इंजन के बारे में। और जो इंजन है डीजल, ये है टू लीटर का इंजन, यानी कि 2000 सीसी का इंजन है, क्यूबिक कैपेसिटी है इस कार के इंजन की। और इस कार में बेसिकली प्रॉब्लम है, कस्टमर का कहना था लगभग अभी आठ से दस दिन पहले से इस कार में ऑयल की जो लाइट थी वो ब्लिंक कर रही थी और ये प्रॉब्लम जो भी आई थी सर्विस लेट होने की वजह से आई है। ओके, और उसके बाद सर्विस लेट तो हुई है, उसके बाद भी ये कार कंटिन्यू ड्राइव करते रहे हैं। तो कहीं एक तरीके से मैं कहूँ रोड पर एक ज़्यादा लेवल में पानी था और उस पानी के एरिए से भी ये कार निकाली गई थी। उसके बाद से ये कार स्टार्ट नहीं हुई। तो जहाँ तक मैं आपको बताऊँ, जो मेरे को कस्टमर ने बताया, उसके बाद इन्होंने कार को कहीं चेक कराया था नियरेस्ट किसी टेक्नीशियन को बुला करके। तो टेक्नीशियन ने आकर के मेरी उस टेक्नीशियन से बात हुई थी फ़ोन पर, तो उन्होंने भी कहा था कि मैंने इसके फ्यूज वगैरह, रिले वगैरह सब कुछ ऑल चेक कर लिए हैं, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं मिल रही है। क्योंकि प्रॉब्लम तो कार के अंदर कुछ और ही थी, रिले फ्यूज वगैरह में प्रॉब्लम नहीं आई थी। लेकिन एक अच्छे टेक्नीशियन का काम यही होता है, सबसे पहले फ्यूज वगैरह या वायरिंग वगैरह है या रिले वगैरह है, छोटी सी प्रॉब्लम को चेक करें। क्योंकि कभी-कभी एक अगर हम मान लीजिए हम डायरेक्टली इंजन खोल देंगे और प्रॉब्लम रहती है एक छोटे से फ्यूज की, तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम आगे चल के क्रिएट हो सकती है। तो अच्छे टेक्नीशियन की पहचान यही होती है कि वो छोटे स्टेप से काम करता है, यानी कि हमेशा पहले जो छोटी कमी है उसको पहले चेक करें, ज़्यादातर डायरेक्टली ये नहीं कि इंजन को डायरेक्टली हम खोल दें। कार मेरे पास आई, मैंने भी कार को डायग्नोस किया, तो डायग्नोस करने के बाद भी इस कार में ऐसी कोई खास फॉल्ट कोड जनरेट नहीं थे, बिल्कुल कार के अंदर नो फॉल्ट कोड थे। लेकिन जो फॉल्ट कोड बन रहे थे वो एक तरीके से मैं कहूँ तो क्रैंकिंग टाइम एक्सटेट का, या एक तरीके से मैं कहूँ अगर हम लॉन्ग टाइम तक क्रैंकिंग करते रहते हैं तो उस टाइम पे जो फॉल्ट कोड आ जाते हैं उस टाइप के फॉल्ट कोड बन रहे थे, यानी कि फ्यूल पंप वगैरह या फ्यूल इंजेक्टर, इस टाइप के फॉल्ट कोड। तो लास्ट में हमने चेक किया इसके फ्यूल इंजेक्टर पे सप्लाई वगैरह सब कुछ आ रही थी, कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, स्कैनर भी नो फॉल्ट कोड शो कर रहा था। तो कस्टमर का जैसा कहना था कि इसमें ऑयल की लाइट ब्लिंक कर रही थी स्टार्टिंग में काफ़ी टाइम पहले, लगभग अभी आठ से दस दिन पहले से। तो उसके बाद से हमने इस कार का जो ऑयल फिल्टर था उसको चेक किया खोल करके, तो ऑयल फिल्टर एक तरीके से पूरी तरीके से चौक हो चुका था। उसके बाद भी फिर हमने सोचा कि जब ऑयल फिल्टर चौक हो गया है तो ऑयल फिल्टर के अंदर हमें देखा एक तरीके से ऑयल के अंदर थोड़ी थोड़ी एम्ब्री टाइप का कुछ आ गया है। तो कार को हमने किसी तरीके से नया ऑयल फिल्टर डाल के और नया ऑयल डाल करके हमने कार को स्टार्ट कर लिया, यानी कि पेट्रोल का स्मोक लगा करके और कुछ स्प्रे का स्मोक लगा करके। कार जब स्टार्ट हुई तो कार के अंदर से नॉकिंग की साउंड आ रही थी। अब वो नॉकिंग की साउंड इसलिए आ रही थी क्योंकि कार के अंदर ऑयल की जो लाइट ब्लिंक हो रही थी, ऑयल पंप का जो प्रेशर था वो लो हो चुका था, पहली चीज़। अब वो प्रेशर लो कब होता है, जब अगर हम क्रैंक शाफ्ट के बीच में जो बैरिंग होते हैं, जिसको हम बिगिन बैरिंग या मेन बैरिंग बोलते हैं, अगर वो कट जाते हैं तो वहाँ से ऑयल का प्रेशर एक तरीके से डाइवर्ट हो जाएगा, यानी कि वहाँ से प्रेशर अगर लो हो जाएगा तो इस टाइप की प्रॉब्लम आ जाती है। ऑयल की लाइट जो है बी एम डब्ल्यू के अंदर ब्लिंक करने लगती है, बी एम डब्ल्यू और मर्सिडीज़ के अंदर। लेकिन ऑडी के अंदर ऐसी इस टाइप की प्रॉब्लम नहीं आती, ज़्यादातर बी एम डब्ल्यू के अंदर जो मेन बैरिंग है वो जल्दी कट जाते हैं और क्रैंक शाफ्ट भी इसकी बहुत जल्दी ख़राब होती है एक तरीके से अगर मैं कहूँ तो।
अदर कंपेयर में अगर मर्सिडीज़ या ऑडी से अगर मैं कंपेयर करूँ तो B M W X one की जो क्रैंक शाफ्ट है और क्रैंकिंग रॉड है बहुत जल्दी ख़राब होती है। तो हमने बिना देरी किए फिर इस कार का जो इंजन है उसको गाड़ी से अलग कर दिया है और अभी हम खोलने वाले हैं, इस वीडियो में आपको शो करने वाले हैं क्या प्रॉब्लम निकलेगी इस कार के अंदर, क्यों इस कार का जो इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था और ये कार मेरे पास टो होके आई थी। ओके, अब देखते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम निकलती है। तो इसका एक एक पार्ट हम खोलेंगे, turbo charger, injector, cylinder head, timing chain, balancer shaft और बाकी के चेन गाइड वगैरह हैं, क्रैंक शाफ्ट और जो भी फिर उसके बाद कनेक्टिंग रॉड वगैरह है। और जो भी प्रॉब्लम निकलेगी फिर उसके लिए हम नेक्स्ट पार्ट अपलोड करेंगे, यानी कि फिर हम नेक्स्ट पार्ट अपलोड करेंगे इंजन ओवरऑल का, यानी कि इंजन में जो भी प्रॉब्लम निकलेगी उस पार्ट को रिप्लेस करने के लिए। ओके, तो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट, जो कि है B M W X one inline four cylinder engine के लिए।
तो ये कार है B M W X one और आज के इस वीडियो हम करने वाले हैं इसी कार के इंजन की प्रॉब्लम की सॉल्व, यानी कि जो भी इसमें प्रॉब्लम थी वो मैं आपको वीडियो को स्टार्टिंग में बता चुका हूँ। तो अभी हमने कम्प्लीटली इस कार का जो इंजन था बिल्कुल कार से अलग कर दिया है, यानी कि एक तरीके से आप देख सकते हैं पूरी वायरिंग वगैरह ओनली कार के अंदर है, बाकी का पूरा इंजन एक तरीके से बाहर आ चुका है। तो ऊपर की साइड से हमने इसके जो फ्यूल इंजेक्टर थे वो भी हटा दिए, टैपेट कवर हटा दिया है। पीछे बैक साइड से हम इसका जो फ्ले व्हील है उसको खोल रहे हैं। तो इस जगह पर ये इसका फ्ले व्हील है। ओके, और इसमें आप देख सकते हैं ये इन गाड़ियों में ज़्यादातर आपने देखा ही है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आता है। तो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ये अलग टाइप का ही फ्लाईव्हील होता है, यानी कि अगर हम मैनुअल ट्रांसमिशन से कंपेयर करें तो वजन में भी काफ़ी लाइट वेट होता है ये फ्लाईव्हील। और इसी के पीछे बैक साइड कसा जाता है इसमें टॉर्क कन्वर्टर, जो कि ट्रांसफ़र करता है इंजन की पावर को सीधे ट्रांसमिशन के लिए। ओके, तो अभी हम इस फ्ले व्हील को खोलेंगे। फ्ले व्हील को खोलने के बाद मैं आपको बता दूं उसके पीछे ही होती है इसकी टाइमिंग चेन, यानी कि जो अगर हम अदर कार में देखें तो सबसे ज़्यादातर आपने देखा है कारों में ये टाइमिंग चेन या टाइमिंग बेल्ट होती है वो इंजन के आगे की साइड आती है, लेकिन बी एम डब्ल्यू, मर्सिडीज़ इनके कुछ मॉडल्स में जो इंजन होते हैं इनमें जो टाइमिंग चेन होती है वो पीछे बैक साइड में ही आती है। ओके, तो इसी जगह पर होता है इसमें क्रैंक सेंसर और सेंटर व्हील। तो जो क्रैंक सेंसर की लोकेशन है और ये फ्लाईव्हील है। ओके, तो ये क्रैंक सेंसर की लोकेशन है वो इस जगह पर है। ये क्रैंक सेंसर यहाँ पर फिटिंग है और ये है इसका एन एस व्हील, यानी कि ये नॉर्थ साउथ होल जो सेंटर व्हील होता है वो यही है और ये इस जगह पर फिटिंग होता है। तो आपको यहाँ से क्रैंक सेंसर जो है इसका इजीली साइड से हटा देना है। ओके, और बाकी के छोटे छोटे आप बोल्ट्स देख सकते हैं, ये स्टार हेक्स वाले ये बोल्ट्स हैं। इन बोल्टों को खोल करके ही ये इसका पीछे बैक साइड में टाइमिंग कवर एक तरीके से, यानी कि हम इसको क्रैंक सेंसर को खोल करके, और क्रैंक सेंसर अगर आप ना भी खोलते हैं तो आप इजीली आप इसके जो टाइमिंग कवर है इसको बाहर निकाल सकते हैं। ओके, तो अभी हम इसकी बाकी की फिटिंग खोलेंगे पीछे की साइड से। तो इस साइड है इसके ऊपर की साइड आप देख सकते हैं ये है इसकी दोनों कैम शाफ्ट, यानी कि एक कैम शाफ्ट है इसमें इनटेक और दूसरी जो कैम शाफ्ट है वो है एग्जॉस्ट साइड के लिए। तो उसके लिए आपको इसकी जो कंप्लीट प्लेट होती है, यानी कि जो कैम शाफ्ट है वो अलग-अलग पार्ट में नहीं खुलती है।
है, यानी कि इसमें जो क्रैंक शाफ्ट है वो पूरी एक तरीके से फिक्स दी हुई है पूरे एक ब्लॉक के ऊपर। ये देख सकते हैं एक शिफ्टर ब्लॉक है इसके ऊपर ही, इसी में पूरी जो कैम शाफ्ट है वो फिटिंग है, दोनों कैम शाफ्ट है। जब भी आपको क्रैंक शाफ्ट यानी कि अगर मैं कहूँ बैंड हो जाती है या टूट जाती है या क्रैंक शाफ्ट कैम शाफ्ट में कोई प्रॉब्लम आती है, तभी आप उसकी कैप को खोल करके कैम शाफ्ट को अलग कर सकते हैं। नहीं तो आप इजीली ये तीन बोल्ट खोल करके गियर के और सीधे ब्लॉक से हटा करके इसकी कैम शाफ्ट को अलग कर सकते हैं। ओके, तो ये टाइमिंग के हम इसके कुछ बोल्ट खोल रहे हैं इस जगह से। तो ये टोटल ये कैम की जो गियर है इसमें आपको तीन बोल्ट लगाने होते हैं छोटे छोटे। तो अभी हम यहाँ पर प्रॉब्लम को चेक करने वाले हैं, इसके इंजन में क्या क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से ये नॉकिंग कर रहा था, यानी कि टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम है या फिर क्रैंक वगैरह की प्रॉब्लम है या फिर बाल पिस्टन से टकरा रहे हैं, किस तरीके से क्या प्रॉब्लम आ रही है। ओके, तो ये अभी सभी बोल्टों को खोलते हैं यहाँ से। तो जो फिटिंग है वो हम बारी बारी खोलते जा रहे हैं। तो अभी सबसे पहले हम इसकी जो कैम शाफ्ट है इसको अलग कर रहे हैं, जिससे कि हम सबसे पहले ये चेक कर सकें इसके जो टैपेट रॉकर होते हैं, यानी कि जो कैम शाफ्ट के नीचे जो बाल लिफ्ट जो लिफ्टर जो होते हैं, यानी कि एक तरीके से मैं कहूँ बाल को लिफ्ट करने का जो काम करते हैं, ऊपर नीचे जो करने का ट्रबल करने का जो काम करते हैं, टैपेट रॉकर एच एल ए भी बोलते हैं उन्हें। तो वो भी अगर ख़राब होंगे तो भी इंजन में नॉइज आएगी, एक तरीके से नॉकिंग की साउंड आएगी। ओके, तो सबसे पहले हम इसकी जो कैम शाफ्ट है इसको बाहर निकाल करके भी चेक कर रहे हैं, इसके टैपेट रॉकर वगैरह कैसे हैं। ओके, और उसके बाद ही हम इसमें आगे का जो फिटिंग है, यानी कि इसके हाई प्रेशर पंप, और फिर उसके बाद हम आगे से खोलेंगे इसकी ये पुली, डैम्पर पुली है। आगे की बेसिक कोई ज़्यादा खास फिटिंग नहीं होती, जो मेनली जो फिटिंग है इसके वो पीछे इंजन की साइड में, बैक साइड में ही होती है। और आपने देखा होगा इंडियन कार में जो फिटिंग आती है वो इंजन के आगे की साइड में ज़्यादा आती है, यानी कि टाइमिंग एरिया की साइड से अगर हम कहें तो। ओके, तो ये इसकी अभी हम इसकी जो कैम शाफ्ट है इसको हटा देते हैं। तो ये देखिए, ये इस तरीके से आप इसकी जो कंप्लीट कैम शाफ्ट है इसको हटा सकते हैं। और इसके ये टैपेट रॉकर की जो प्ले वगैरह है इनको आपको चेक करना होता है, कहीं कोई टैपेट रॉकर वगैरह ख़राब तो नहीं है। और ये ओरिंग वगैरह का आपको विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि कुछ ओरिंग ऐसी होती हैं इसमें जो कि अगर आप न्यू पैकिंग किट लेते हैं तो उसके अंदर भी नहीं आती हैं। तो यहाँ पर अभी हम इसको टैपेट रॉकर को भी सभी को चेक करेंगे, इनको धो करके अच्छे तरीके से, कहीं कोई इनमें कोई प्ले वगैरह तो नहीं है। तो पहले हम इन सभी को हटा देते हैं। ओके, तो टैपेट रॉकर वगैरह अभी हम इसको अच्छे से क्लीन करके चेक करेंगे। बाकी कि इसकी बुलेट वगैरह ये दबा करके चेक कर रहे हैं। तो सभी एटलीस्ट सभी बुलेट जो हैं एकदम बिल्कुल ओके हैं, कहीं से किसी बुलेट में कोई एक तरीके से मैं कहूँ किसी भी पिस्टन में कोई प्ले वगैरह नहीं है। मैंने अभी हाथ से दबा के भी चेक किया है। और वीडियो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड फॉरवर्डिंग में है, ओके, क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाता है जो इंजन की फिटिंग खोलने का वीडियो होता है।
ओके तो यहाँ पर जो टैपेट रॉकर की पिस्टन है वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन अभी हम क्या करेंगे, इसका जो सिलेंडर हेड है उसको खोलेंगे। तो सिलेंडर हेड को खोलने के बाद हम चेक करेंगे कहीं बाल जो है पिस्टन से टकराया तो नहीं है, या फिर पिस्टन एक तरीके से बाल से तो नहीं टच हुआ है। तो ये चेन जो होती है, यानी कि इसका जो चेन एडजस्टर है वो इसी जगह पर है, ये इस जगह पर आप देख सकते हैं। और ये एक तरीके से मैं कहूँ ये हाइड्रोलिक बेस पे काम करता है, यानी कि इस बोल्ट के अंदर ही एक टेंशनर स्प्रिंग दी हुई है और पिस्टन दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं इस जगह पर। और इस जगह पर एक छोटा सा होल होता है जो कि ऑयल प्रेशर इसके अंदर जाता है, जिससे ही ये जो टाइमिंग चेन है वो टाइट होती है। ओके, तो और इस साइड है इसका ये हाई प्रेशर पंप। और अभी हम खोलेंगे इसके सिलेंडर हेड के सभी बोल्टों को। तो टाइमिंग चेन हमने लूज कर दी है, बाकी की फिटिंग हम हम इसीलिए नहीं खोल रहे हैं क्योंकि पहले हम क्लियरली धीरे धीरे चेक कर लें प्रॉब्लम आखिरकार सिलेंडर हेड के अंदर है या पिस्टन के अंदर है या फिर क्रैंक शाफ्ट के अंदर है। तो स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ें इसमें चेक करते जा रहे हैं। मे बी ये प्रॉब्लम जो है इस कार के अंदर वो एक तरीके से क्रैंक शाफ्ट के अंदर ही आती है ज़्यादातर BMW car के अंदर। मोस्टली सबसे ज़्यादा BMW के अंदर x1 की अगर मैं कहूँ या थ्री सीरीज़ की कहूँ या फाइव सीरीज़ जो कार है, फोर सिलेंडर जो इंजन है, इनमें ज़्यादातर जो क्रैंक शाफ्ट है वो बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। और जो मेन बेरिंग है या विगिन बेरिंग है वो बहुत ज़्यादा ही ख़राब होते हैं। आप देख सकते हैं सिलेंडर हेड के बोल्ट भी काफ़ी टाइट हैं इस कार के। तो जितनी पावर से जितने टॉर्क इसमें यूज किया गया है उसी टॉर्क से हमें टाइट भी करने होते हैं और उतनी ही पावर से हम इन सभी बोल्टों को टाइट भी करेंगे। कंप्लीट हम इसका पूरा वीडियो पोस्ट करेंगे आपको एक एक डिटेल में कितने टॉर्क से आपको कितना इसमें बोल्ट टाइट करना है। ओके, और पिस्टन को किस तरीके से फिटिंग करना होता है या इसके जो मेन बेरिंग है उसको किस तरीके से फिटिंग करना होता है। तो ये सभी बोल्टों को, हेड के जो भी बोल्ट हैं इन सभी बोल्टों को स्टेप बाय स्टेप खोल देते हैं जो भी बोल्ट है। ऑलरेडी हमने इस कार का इंजन डायरेक्टली कम्प्लीटली बाहर निकाल लिया था, क्योंकि कार के अंदर जब इंजन ये रहता है तो होता क्या है कार के अंदर जगह की थोड़ी प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि कार में इतनी तरीके से ईजीली तरीके से अगर मैं कहूँ तो सिलेंडर हेड आसानी से नहीं खुल पाता है, इस तरीके की प्रॉब्लम आती है। तो सिलेंडर हेड निकालने से पहले आपको ध्यान में रखना है ये इसके चेन गाइड के कुछ हिडन बोल्ट हैं, इनको भी आपको अच्छे तरीके से खोल देना है। और ये बोल्ट हैं, ये कोई पिन नहीं है, ये बोल्ट है, आप देख सकते हैं हम इसको बोल्ट की तरह खोल रहे हैं। और यहाँ पर आपको टी फोर्टी का सॉकेट यूज करना होता है। ओके, और ये दोनों बोल्ट निकाल करके आपको उसकी जो चेन गाइड है इसको निकाल लेना है, क्योंकि जब भी आप हेड को बाहर निकालते हैं ये इस तरीके से इसके बोल्ट हैं, ये आप देख सकते हैं छोटे छोटे दो बोल्ट हैं जो कि चेन गाइड को प्रेस करके रखते हैं। ये चेन गाइड हमने इसकी निकाल दी है। तो जब भी आप अगर इसको नहीं खोलते हैं तो सिलेंडर हेड निकालने के बाद जो चेन गाइड है ये टूट जाती है और ये प्लास्टिक की बनी हुई होती है, इसलिए ये आपको इन गाड़ियों में जो काम करना होता है काफ़ी सेफ्टी से, बहुत ही अच्छी तरीके से, क्योंकि अगर आपने कोई भी इसका पार्ट डैमेज हो गया तो आप समझ सकते हैं कितना महंगा वो पार्ट हो सकता है। जो हिडन बोल्ट मैं आपको बता रहा था ये इस साइड है, ओके, तो ये साइड है इसका हिडन बोल्ट। ओके, और पीछे की साइड भी वहाँ पर आप देख सकते हैं दो बोल्ट और हैं। तो टोटल आपको दस और तीन तेरह बोल्ट इसमें खोलने होते हैं। ओके, दो बोल्ट इस साइड से। तो अभी हमने इसका सिलेंडर हेड है, इसके सभी बोल्ट खोल दिए हैं और हटाते हैं इसके सिलेंडर हेड को और इसकी सिलेंडर हेड गैस्केट को बाहर। तो ये देख लीजिए B M W inline four cylinder engine. तो ये इसका पिस्टन इस समय ये देखिए टॉप से हल्का सा डाउन है और ये बिल्कुल टॉप पे है, यानी कि एक नंबर पिस्टन देखिए आप बिल्कुल टॉप पे है और ये देखिए इस पर कार्बन अलग ही दिख रहा है ब्लैक, और ये वाला पिस्टन डाउन है, यानी कि जो फोर नंबर पिस्टन है वो डाउन है। और ये देखिए एक नंबर जो पिस्टन है वो बिल्कुल लेवल से है। तो एक तरीके से अगर मैं कहूँ तो फोर नंबर का जो पिस्टन नीचे डाउन है, तो मेरे हिसाब से या तो इसकी जो कनेक्टिंग रॉड है फोर नंबर की वो बैंड हो चुकी है, या फिर उसका जो बिगिन है वो नीचे है। ओके, बिगिन उसका एक तरीके से ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, जो नॉकिंग की जो प्रॉब्लम आ रही है, जो खट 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 जो आवाज़ कर रहा है इंजन, वो इसीलिए कर रहा है। तो ये इसके टाइमिंग गियर वगैरह। ओके, तो आप खोलते हैं इसका टाइमिंग पूरा कवर, यानी कि अब तो हमें इसका जो मेनली जो क्रैंक शाफ्ट वगैरह है ये सारी चीज़ चेक करेंगे। तो ये था इसका सिलेंडर हेड। ये देखिए इसमें पानी की भी ये देखिए कड़े हैं, जैसे कि मुझे कस्टमर ने बताया था, गाड़ी पानी में भी गई थी तो पानी भी इनटेक लाइन से अंदर आया हुआ है। ओके, तो आप खोलते हैं इसका बाकी का पीछे से जो भी ऑयल सम्प वगैरह है, तो ये बैक साइड में आप देख सकते हैं ये इसका ऑयल सम्प, और ऊपर की साइड है इसका ये टाइमिंग कवर। तो टाइमिंग कवर निकालने से पहले आपको इसका जो ऑयल सम्प है वो निकालना पड़ेगा, क्योंकि इसके नीचे अंदर की साइड में है इसका ऑयल पंप, और इसके ऊपर ये टाइमिंग कवर के बाद फिर हम इसका जो टाइमिंग चेन वगैरह है, हाई प्रेशर पंप के ऊपर जो चेन वगैरह है, ये सारी चीज़ें इसकी बाहर निकालेंगे। तो पहले ये इसका जो ऑयल सम्प है इसको बाहर निकाल देते हैं। तो ये ऑयल सम्प इस तरीके से आपको हटाना होता है, और स्पेशली जब आप इंजन को खोलते हैं, इंजन को बाहर निकालते हैं, जिन गाड़ियों में oil level सेंसर होता है इनको भी आप पहले ही निकाल लीजिए, क्योंकि वो भी प्लास्टिक का होता है। अगर आप ऑयल सम्प खोलते टाइम या इंजन को बाहर निकालते टाइम अगर ये नहीं निकालते हैं तो जो oil level सेंसर होता है वो क्रैक हो सकता है, टूट सकता है, जिसकी वजह से भी नुकसान हो सकता है। तो मेरा कहना यही रहता है हमेशा, कोई भी टेक्नीशियन हो इस बात को अपने दिल पे ना लें प्लीज़। मेरी तरफ से बस एक ही छोटा सा सजेशन है, किसी भी काम को करते टाइम जितना सेफ्टी हो सकता हो उतनी सेफ्टी बरतें और अच्छे तरीके से ही उसको खोलें, जिससे कि कार के अंदर कोई अदर नुकसान ना हो। यानी कि कार जिस प्रॉब्लम के लिए आई है वही प्रॉब्लम उस कार की सॉल्व होके जाए, ऐसा ना हो कि अदर कोई प्रॉब्लम नहीं बन जाए। ओके, क्योंकि मैंने देखा है काफ़ी कार हमारे पास आती है और उनमें इस तरीके की प्रॉब्लम आती है कि कार टेक्नीशियन के पास आती किसी और काम के लिए और कार में काम होता कुछ और है, क्योंकि कार का जो काम था मेनली वो तो हो ही जाता है, लेकिन नया काम कुछ और बन जाता है। मेरे पास ऐसे काफ़ी केस मैं देखता हूँ कस्टमर जो मेरे को बताते रहते हैं। तो अभी हम इसका जो ऑयल सम्प है इसको बाहर कर देते हैं।
तो आपको ये ध्यान रखना है, ये काफ़ी अच्छी तरीके से चिपका हुआ होता है एक तरीके से सिलिकॉन से। तो आपको काफ़ी केयरफुल तरीके से निकालना है क्योंकि ये एल्युमिनियम का चैम्बर होता है। अगर आप इसमें ज़्यादा हैमर वगैरह लगाते हैं तो होता क्या है, जो ऑयल सम्प है ये क्रैक भी हो जाता है, टूट भी जाता है। तो ये थी इसकी ऑयल पंप, ओके। और अभी हम इसके ऑयल पंप के बोल्ट खोलेंगे, बाकी का इसका जो ऑयल पंप का स्ट्रेनर वगैरह है इसको खोलेंगे और निकालेंगे फिर इसके बाहर क्रैंक शाफ्ट वगैरह को चेक करके। तो ये इसकी ऑयल पंप है, ओके। तो ये ऑयल पंप वगैरह भी इसमें सेट करने के लिए भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, वो सारी चीज़ें हम आपको फिटिंग के टाइम पे बताएंगे किस तरीके से आपको इसकी जो ऑयल पंप वगैरह है, ये देखिए किस तरीके से इसमें एमरी वगैरह निकल रही है इसकी ऑयल पंप के स्ट्रेनर पे, जो कि इसके बिगिन बेयरिंग वगैरह हैं उन्होंने यहाँ पर आकर चिपक गए हैं, ओके। तो ये सारी चीज़ें जो हुई हैं, ये ऑयल फिल्टर एक तरीके से चोक हो गया था, यानी कि अगर मैं कहूँ तो ऑयल फिल्टर, ये देखिए कितनी कार्बन है इसके ऑयल सम्प के अंदर भी। तो निकालते हैं इसके सभी पार्ट को बाहर, अब जो भी है वो तो खोलना ही पड़ेगा, जो भी इंजन में प्रॉब्लम आई हुई है। तो ये सभी बोल्टों को खोल करके निकालते हैं इसके कम्प्लीटली ऑयल पंप को बाहर और चेक करते हैं इसकी डेड लाइन को, यानी कि इसकी क्रैंक शाफ्ट को क्या प्रॉब्लम बनी है इसकी क्रैंक शाफ्ट के अंदर। और मेरे हिसाब से इसकी जो क्रैंक शाफ्ट है वो एक तरीके से ख़राब हो चुकी है। ये देखिए कितना इसमें एमरी है इसके ऑयल सम्प के अंदर, ये देखिए ये इसका था सिलेंडर हेड, ओके। तो मेनली जो एमरी बनी हुई है वो उसी पार्ट की बनी हुई है जो भी है, यानी कि इसके मेन बेयरिंग और इसके बिगिन बेयरिंग, इसकी क्रैंक शाफ्ट जब कट जाती है इस टाइप की ही एमरी बन जाती है इंजन के अंदर। और ये आप ध्यान रखिए, इंजन ऑयल कभी भी लेट रिप्लेस ना कराएं, जो टाइम का सर्विस शेड्यूल होता है कार का उसी सर्विस शेड्यूल से अगर हो सके तो हज़ार पाँच सौ किलोमीटर पहले ही करा दें तो ज़्यादा बेटर है। क्योंकि कुछ कारों में ऑयल मैंने देखा, जैसे कि स्विफ्ट जैसी कार, ओके, स्विफ्ट जैसी जो कार है मैंने उसमें देखा है नॉर्मली तीन लीटर साढ़े तीन लीटर इसमें इंजन ऑयल आता है। और कस्टमर मैंने देखे हैं, एक एक कस्टमर ऐसे देखे हैं जो पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार किलोमीटर तक उस तीन तीन साढ़े तीन लीटर इंजन ऑयल को यूज करते हैं। ये देखिए किस तरीके से इसके ऑयल पंप के अंदर कचरा भरा हुआ है, जिसकी वजह से ये इंजन इसमें सीज हो चुका है, यानी कि ऑयल टाइम से ना रिप्लेस कराने की वजह से और जो ऑयल फिल्टर है वो चौक होने की वजह से, ओके। तो ये देखिए, ये अभी हम इसके जो ऑयल पंप है इसको निकाल देते हैं, ओके। तो ये आपको इजीली निकालना बड़े हिसाब से, क्योंकि प्लास्टिक के कुछ पार्ट इसके ऑयल पंप पे फिटिंग होते हैं, ये क्रैक ना हो जाए। तो यहाँ पर ये है इसकी कनेक्टिंग रॉड और क्रैंक शाफ्ट, ये देखिए इसमें प्ले है। तो अभी हम एक एक करके आपको सभी बोल्ट को खोल करके दिखाते हैं, इसमें बाकी की क्या क्या एमरी वगैरह इसमें निकल रही है, चेक करते हैं इसको बारीकी से। तो पहले इसके दोनों बोल्टों को खोलते हैं, यानी कि पहले हम इसमें जो कनेक्टिंग रॉड है इसके बोल्ट को खोल करके इसके पिस्टन है इसको बाहर निकालेंगे, और फिर इसके जो मेन बोल्ट हैं, यानी कि मेन जो क्रैंक शाफ्ट के जो मेन बोल्ट होते हैं उनको खोल करके इसके जो मेन बेयरिंग है उनको भी चेक करेंगे।
तो पहले इसके जो बिगिन बेयरिंग है इसको बाहर निकालते हैं, चेक करते हैं इसके बिगिन बेयरिंग और इसके कनेक्टिंग रॉड वगैरह बेंड तो नहीं है या पिस्टन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आई है। तो ये देखिए पूरा जो बिगिन है वो एक तरीके से क्रैंक से घूम चुका है, यानी कि आपने देखा, ये देखिए सीज हो गया है, ये देखिए बिल्कुल सीज हो चुका है, कुछ नहीं बचा इसकी बिगिन में, बिल्कुल ख़त्म। ओके, और जो क्रैंक शाफ्ट है वो भी कट गई है, तो जो एमरी निकली हुई है वो इसी जगह से निकली हुई है। तो इसके जो मेन बेयरिंग है वो तो बिल्कुल घिस चुके हैं, एकदम बेकार हो चुके हैं लेट सर्विस होने की वजह से। और मुझे लगता है शायद इस कार के अंदर जो engine oil है वो भी शायद लो क्वालिटी का डाला हुआ है, जिसकी वजह से इसमें जो इतनी दिक्कत आई हुई है। ओके, तो फटाफट से निकालते हैं इसके सभी पिस्टन को बाहर। तो ये सबसे पहले पिस्टन, तो पिस्टन की कंडीशन तो एकदम ओके है, बट अभी हम इसमें सभी पिस्टनों को निकालते हैं, फिर जो भी है इसको लेथ पे अच्छे से चेक करके और बताएंगे आपको। तो सभी जो मेन बेयरिंग है एक तरीके से इसमें ख़राब हो चुके हैं, और अभी हम निकालते हैं बाकी के इसके पार्ट, यानी कि अब बचा हुआ है इसका मेन पार्ट क्रैंक शाफ्ट, यानी कि इस कार के इंजन की रीढ़ की हड्डी। देखते हैं इसकी रीढ़ की हड्डी का भी क्या हाल चाल है, अभी चेंज की कंडीशन पे है या मेन बचे हुए हैं या मेन ने वो भी क्रैंक शाफ्ट इसकी ख़राब कर दी। ओके, तो अभी हम निकालेंगे इसके टाइमिंग कवर। तो टाइमिंग कवर के सभी बोल्ट हमने इसके खोल दिए हैं, तो ये ऊपर आप इस तरीके से इजीली इसके टाइमिंग कवर को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर क्रैंक शाफ्ट सेंसर जो है वो फिटिंग है टाइमिंग कवर पे अभी भी। तो ये इस तरीके से आपको उसकी टाइमिंग चेन हटा लेनी है। तो ये थी इसकी ऑयल पंप की चेन। तो निकालते हैं इसके बाकी के पार्ट, जैसे कि अब हम निकालेंगे इसकी ऊपर की टाइमिंग चेन वगैरह और इसके क्रैंक शाफ्ट के मेन बोल्ट। तो ये है इसका हाई प्रेशर पंप पुली। तो इस हाई प्रेशर पंप की पुली के बोल्ट को खोल देते हैं। तो मेरे पास बहुत से भाई लोगों का कमेंट आता है कि भाई ये एंटी क्लॉकवाइज खुलता है या क्लॉकवाइज खुलता है। तो आप देख सकते हैं ये एंटी क्लॉकवाइज ही इसका बोल्ट खुलता है हाई प्रेशर पंप का। मेरे पास काफ़ी टेक्नीशियन भाई के फ़ोन भी आए हैं, मैसेज भी आए हैं, BMW x1 का जो पंप का बोल्ट होता है किस साइड खुलता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो बोल्ट है वो अगर मैं कहूँ तो नॉर्मली जिस तरीके से सभी बोल्ट खोलते हैं उसी तरीके से उसी स्टेप से आपको इसका पंप का जो बोल्ट है वो भी खोलना होता है। ओके, और ये है इसका चेन टेंशनर, यानी कि इसका हाइड्रोलिक एडजस्टर है एक तरीके से, यही चेन को टाइट करता है। और ये चेन है इसकी crank shaft to high pressure pump तक के लिए, और हाई प्रेशर पंप से आगे के लिए ट्रबल करती है वो सेकंड चेन लगती है, और ऑयल पंप के लिए अलग सेकंड चेन दी गई है। और इसके हाई प्रेशर पंप के गियर को आप इस पुलर की हेल्प से निकाल सकते हैं, और एक और दूसरा स्पेशल टूल है उससे भी आप इसके गियर को ईजिली निकाल सकते हैं बड़े ही आराम से। ओके, तो यहाँ पर आपको कोई भी हैमर वगैरह यूज नहीं करना है, क्योंकि अगर आप हैमर वगैरह यूज करते हैं तो हाई प्रेशर पंप वगैरह या गियर अगर मैं कहूँ तो वो ख़राब हो जाते हैं, जिसकी वजह से भी आपको आगे और प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है इंजन में। ओके, तो आपको यहाँ पर ये भी बड़ी ही हिसाब से पुलर से इसकी जो गियर है उसको निकाल देना है।
तो अभी इसके पुलर से इसके जो गियर है उसको निकाल देते हैं, फिर टाइमिंग चेन को भी निकाल देते हैं। ओके, तो जो गियर है वो इजीली निकल चुका है। ओके, ये देखिए इस तरीके से आपको अच्छे से सेट कर लेना है, बिल्कुल प्रॉपर सेंटर पे ही जो पुलर है वो सेट होना चाहिए। अगर आगे पीछे होगा तो उसकी वजह से जो गियर है वो टूट सकता है। तो ये देखिए गियर इजीली आराम से निकल चुका है बाहर। और अभी हम इसकी जो टाइमिंग चेन है इसको बाहर निकालेंगे और बाकी की जो चेन गाइड है इनको भी खोल करके बाहर निकालेंगे। ओके, तो अभी हम ये खोलते हैं इसकी चेन गाइड को। तो चेन गाइड खोलने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जो बोल्ट वगैरह इसमें दिए हैं चेन गाइड के, ये सभी बोल्ट आपको खोलने होते हैं। और चेन गाइड को खोलने के बाद ही जो इसकी क्रैंक शाफ्ट है वो बाहर निकल पाएगी, क्योंकि जब तक टाइमिंग चेन क्रैंक शाफ्ट नहीं बाहर आएगी तब तक इंजन से अगर हम कहें कि क्रैंक शाफ्ट बाहर हो जाए वो नहीं हो सकती, क्योंकि सबसे पहले आपको टाइमिंग चेन ही बाहर करनी होती है, उसके बाद ही क्रैंक शाफ्ट बाहर निकल पाएगी इंजन से और अच्छे तरीके से चेक हो पाएगी। तो यहाँ पर जो हमने टाइमिंग चेन वगैरह है उसको हटा दिया है और अभी ये देखिए जो क्रैंक शाफ्ट है इसको खोल रहे हैं। तो ये थे कि इसके क्रैंक शाफ्ट मेन जगह से, यानी कि क्रैंक शाफ्ट जो है मेन वाली जगह से भी सीज हो चुकी है और मेन भी ख़राब हो चुके हैं। ये देखिए, ओके, कहीं कहीं जो मेन है वो ठीक है, लेकिन फोर नंबर का जो मेन है वो एक तरीके से ख़राब हो चुका है। तो ये इसका मेन बेरिंग एक तरीके से इस जगह से स्क्रैचेस आ चुके हैं इसकी क्रैंक शाफ्ट पे, यानी कि उसका जो पीस का जो माल होता है, यानी कि जो एमरी है वो इस पर चिपक गई है और जो क्रैंक शाफ्ट है वो भी ख़राब है। अब हम इसको एक बार लेथ पे चेक करेंगे, अगर ये वर्किंग कंडीशन में होगी टर्न वगैरह करने के बाद तो ही हम इसको काम करेंगे, नहीं तो फिर हम आपको नेक्स्ट वीडियो बताएंगे क्या करना है हमें इस कार की क्रैंक शाफ्ट के साथ, फिर हम इसे रिप्लेस करेंगे या क्या कॉस्टिंग रहती है उस पार्ट की, वो सारी कॉस्टिंग वगैरह भी हम आपको नेक्स्ट पार्ट में बताने वाले हैं और किस कंपनी का हम इसमें पार्ट यूज करेंगे वो सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। ओके, तो ये है इसकी क्रैंक शाफ्ट। तो आप देख सकते हैं इसकी जो क्रैंक शाफ्ट है वो भी डैमेज हो चुकी है, यानी कि एक छोटे से ऑयल फिल्टर की वजह से देखिए अभी भी चिपकी हुई है इंजन से। तो बड़े ही हिसाब से ही आपको निकालनी होती है। थोड़ा सा आपको इसमें बी एम डब्ल्यू में टेढ़ा करके इसकी क्रैंक शाफ्ट को बाहर निकालना होता है, क्योंकि आगे की साइड से जो जगह है वो बिल्कुल फिक्स होती है। जब भी आप नए बिगिन फिटिंग करते हो, मेन वेयरिंग फिटिंग करते हो, तब भी आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है ये आप किस तरीके से फिटिंग करेंगे जिससे कि उस पर स्क्रैच ना आए और क्रैंक भी फिटिंग हो जाए। ये देखिए इस तरीके से फिक्स होती है इसकी क्रैंक शाफ्ट। तो जो मेन वेयरिंग वगैरह है वो भी ख़राब है और क्रैंक शाफ्ट भी मेरे हिसाब से ख़राब ही है। कनेक्टिंग रॉड वगैरह भी इसकी ख़राब ही है। ये इसके मेन के कुछ कैप वगैरह हैं जिस पर इसमें पीस वगैरह ये देखिए रेड हो चुके हैं, बिल्कुल लाल हो रखे हैं। और आप देख सकते हैं ऑयल की भी क्या कंडीशन है, इंजन ऑयल की अंदर से इंटरनल। ओके, बाकी के इसके जो पिस्टन वगैरह हैं क्या हालत है इसकी, टाइमिंग चेन वगैरह की, वो सारी चीज़ नेक्स्ट पार्ट में।